अस्सलाम अलेकुम, हाइलो एफ्रीवन, विल्कम तू दू दू चैनल, आज हम बहुत ही जटपट ओमलेट की रेसिपी शेयर कर रहे हैं, और यह ओमलेट बहुत टेस्टी बनके तयार हुआ था, इसके लिए हमें प्यास टमाटर, शिंगला मिर्च, भरी मिर्च को बारी कट क लेना है, और मसाले सिर्फ हम घर के लिए हैं, इसमें लाल मिर्च पॉडर, काली मिर्च पॉडर, थोड़ी सी हल्दी और नमक, और यह चार अंडे लिए हैं, यह देखिए इस तरह से हम बारी-बारी कट करके लिए हैं सारी सबजियों को, और एक हैंड़ फुल हरादनिया लेना है, चलिए अब हम इस ओमलेट को बनाते हैं, इसके लिए हम एक पैन लिए हैं, और गयास हमारा मीडियम हाइफ लेम पे हैं, और हम एक और आधा चमच, तेल एड़ करेंगे, तेल हम थोड़ा कम ही इस्तेमाल किये हैं, यह देखिए, तेल गरम होने के बाद हम सबसे कि आदे प्यास को एक करदे हैं, और हमें बहुत ज्यादा लाल नहीं करना ही को है ठोड़ा सा हम फ्राइर कर लेना हैं और इसमें हम शिंगला मिर्च आद कर देंगे और Mix कर लेंगे , अधी क्यू supports iरें थूड़ा कि अध्यून काज़ात ये अंड़ थेंगे cow coffee को एड़ कियी खूड़ा हम धानु ना देते हैं тुमाटर मिक्स कर लेंगे अधी को हम अध्यूदी काज़ार काज़ा ज़के दो, बौरके रूल करें दोचांगे आट नमक हल्दी और कालिमिज पाउडर और मिक्स कर लेंगे और दूसरे साइड हमारी सबजियां भी अच्छे से पक रही है ये दिखिये और अब हम इसमें टमाटर एट कर देंगे टमाटर एट करके हम दो मिनट तक पकाएंगे और ये बहुत जल चल जाते हैं ये देखिये बहुत ही अच्छे से सब्जियां पक रही है और अब हम इसमें वो अंडे एट कर देंगे अंडे के बैटर को एट कर देंगे बहुत ही यम्मी ओमलेट बनकर तयार हुआ था और घर में सबको बहुत पसंद आया था और अब इसको ढखकर तीन मिनट तक हमें पकाना है और गयास को लो फ्लेम पे ही रखना है बहुत ज्यादा हाय फ्लेम पे ना रखें तीन नट के बाद हम इसको इसके किनारों से यह पका हुआ दिखाई दे रहा था तो हम स्लोली इसे देखे निकल सकता है या नहीं यह देखे इस तरह से हम चेक कर रहे थे और यह चारोर से पकाता हम ओईल थोड़ा कम आइट किये थे इसलिए थोड़ा सा यह नीचे से चिपक गया था आप ओईल थोड़ा सा ज्यादा आइट किची यह देखे बहुत ही टेस्टी ओमलेट बनाया है आप रोटी के साद भी कह सकते हैं पराठी के साद भी खा सकते हैं या फिर आप और ओमलेट भी खा सकते हैं आप आप लोगों को आज की हमारी रेसीपी पसंद आए तो लाइक शेर और सब्सक्राइब कीचिए थैंक यू